नमस्कार आशा मैता की रसोई में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है तो देखिए ठंड का मोसम है आजकल खासी जुकाम नजला बल्गम यह आम समस्या है तो मैं आज आपके लिए ऐसी रेमेडी लाई हूं जो आपको इन समस्याओं से चुटकारा दिलाएगी उसके सबस्क्राइब करना मत भूले आये देखिए है में तो देखिए उसके लिए हमें अद्रक चाहिए इस अद्रक मैंने अद्रक को थोड़ा सा मैंने इसको गैस फे भून लिया है आप किसी छलनी मेंडाल के या किसी भी तलने वाला जो हमारा होता है निकालने वाले स्टेनर उससे आप रखके आप इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेजिए तो इसकी जो इम्मुनिटी सिस्टम है वो काफी बढ़ जाता है उससे तो मैंने इसको भून लिया है और अब हम इसको छील कर इसको काटकर ग्राइंड करेंगे और यह मैंने गुड़ लिया है गुड़ थोड़ा सा आप ज्यादा ही डाले क्यूंकि अद्रक तिखी होती है थोड़ी और यह मैंने सेंदा नमक लिया है यह थोड़ी सी खस खस ली है यह थोड़े से सफेद तिल है और यह थोड़े सी काली मिर्च है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर लिया है मैंने यह सारे ही हमारी बॉड़ी के लिए बहुत अच्छे होते हैं हमारी बॉड़ी को गर्मी पहुंचाते हैं और हमारे जो शरीर में कफ जब जाता है उसको बाहर तो मैं आईए आपको छील के इसको दिखाती हूं, छील के और ग्राइंड करके दिखाती हूं, तो देखिए मैंने अद्रग को छील कर दो कर अच्छी तरह से इसको मैंने पीस लिया, इसके बार एक टुकडे करके, यह देखिए, यह काफी असानी से हो जाता है, छीलते भी ब और हम गैस को ओन कर देंगे और इसको हम एक मिनिट तक अच्छी तरह से भूनेंगे गैस की लो को आप मीडियम ही रखिए यह देखिए हमने एक मिनिट तक इसको अद्रक को भून लिया अच्छी तरह और इसमें से बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है और अब हम इसमें गूर डालेंगे जो मैंने ग्रेट करके रखा हुआ है जो अधरख के लिए गुड़ तरह से बहुत और अधर को आधा चा मने की चाइस आप खुड़ को चाहे तो छोटी चोटी टुकड़ों में तोड़ सकते हैं या इसको ग्रेट कर सकते हैं, वो जैसे भी आपको convenient लगे, आप ऐसे ही कर सकते हैं उसको, यह देखिए. इसके आप छोटी-छोटी गोलियां बनाईए, या वैसे भी आप तोड़ के छोटा सा टुकड़ा खा सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, तो यह सर्दियों में काफी फाइदे मंद होता है, बॉड़ी के लिए, तो आप इसे जरूर एक बार ट्राइ कीजिए, क्यूंकि सर्दियों में अक्सर बच्चों को खासी जुकाम तो ठीक ही नहीं होता, बड़ों को भी यह काफी तंग करता है, खासी जुकाम, तो आप इसको एक बार जरूर बनाएए, यह देखिए, गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है, अब हम इसमें एक चमज के करीब दिल डालेंग और हम इसमें आदा चमज के करीब खस-खस डालेंगे, खस-खस भी इसकी तासीर गरम होती है और यह हमारी बोड़ी को गरम रखती है, आदा चमज आप इसमें हल्दी डालेंगे, हल्दी में भी एंटि-बैक्टिरियल गुण होते हैं काफी और यह हमारे गले को ठीक रखती है, और इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, जैसे भी आपका गला खराब हो आप नमक और हल्दी डालके गरारे किजिए, आपका गला तुरंट खुल जाएगा, और इसमें थोड़ी सी आप काली मिर्च डालिए, बिल्कुल आप थोड़ी सी डालिए, यह मैंने फ्रेश क्रेश की काली मिर्च हैं, वन फोट टीस्पून डाली, क्यूंकि अधरक हमारी तीखी होती है, तो काली मिर्च का भी टेस्ट तीखा होता है, तो आप थोड़ सी कमी डालिए, और इसको आप तीन से चार मिनट तक पकाईए, ताकि हमारे अच्छी आप मार्किट से मेडिशन भी लाते हैं, तो वो भी काफी तिखी होती है, कोई आप सिरिप लाते हैं, यह कोई बात नहीं थोड़ सा तिखा होगा तो बच्चों को खिलाईए, क्यूंकि मार्किट वाली द्वाईयों में तो कुछ केमिकल जरूर मिले होते हैं, यह हमारे घ काफी फाइदे मंद हैं, यह हमारा इमनिटी सिस्टम स्ट्रोंग करती है, ताकि हमारे शरीर इन रोकों से लड़ सके, तो आप एक बार जरूर बनाएए, और ट्राइ कीजिए, यह मेरा आजमाया वो नुस्खा है, तो आप एक बार जरूर बनाएए, मेरी कोशिश यह होती है कि अगर मेरे को कोई भी टिप है या कोई भी नुस्खा है, तो अच्छा लगता है और वो फाइदे मंद होता है, तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करती हूं, बस आप इसको थोड़ा सा गाडा होने तक इसको पका लेजी, यह देखिए, यह हमारा लगभग बन चुका है आप इसी कंसिटेंसी का चाहिए, थोड़ा सा आप इसको उगली गल लगा के देखेंगे तो यह चिपकेगी, ताकि हमारी यह जो कैंडी बनाएंगे हम अच्छे से बन सके, इसको हम थोड़ा सा ठंडा करके, फिर मैं आपको कैंडी बना के दिखाती हूं, मैं इसको अलग बाउल में निकाल लेती हूं, फिर मैं आपको दिखाती हूं, तो यह देखे, यह आप इसको गैस से उतारके, किसी और बरतर में ट्रांसफर कर लीजिए, और इसको हलका सा ठंडा कर लीजिए, और आप उसके ऐसे ऐसे गोलियां बनाएंगे, यह देखे, जब यह ठंडी हो बल्गम से, क्योंकि सर्दी के मोसम में यह प्रोग्म हर किसी को आम होती है, तो आप यह जरूर बनाए यह, तो देखे, यह अदरक की गोलियां आपके गले के लिए तैयार हैं, इसको आप जरूर बनाए यह, क्योंकि यह आपको अगर गला खराब है, कफ, शंकफ है, आप सब्सक्राइब करना मत भूलिये, आप सब्सक्राइब जरूर किया किजी, क्यूंकि काफी मेनत लगती है वीडियो बनाने में, तो आप जुड़े रहे आशा मैता किरियो सोई के साथ, और सर्दी से अपने आपको बचा के रखिये, टेक केर, थैंक यू.